दोस्तों जय हिंद, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। स्वागत है मेरे YouTube channel railway JE track machine में। दोस्तों मैं आपका दोस्त इंजीनियर गुड्डू श्रवण। दोस्तों आज मैं इस वीडियो में आपको कुछ रेलवे के वैकेंसी से रिलेटेड कुछ बातें करने वाला हूँ। करीब दो दिन हम यूट्यूब पर वीडियो नहीं डाल पाए, इसके लिए आप लोगों से बहुत बहुत माफ़ी चाहते हैं। दोस्तों हमारा तबीयत काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो गया था, जाके इलाज करवाए, दो इंजेक्शन लिए, इसके बाद जाके तबीयत सही हुआ। दोस्तों दिन भर जाके पूरा दिन रेस्ट लिए हैं, अभी जाके सो के उठे हैं, इसके बाद अब कुछ अच्छा लग रहा है तो मैं सोचा कि चलो वीडियो बनाते हैं। बात करें दोस्तों रेलवे की वैकेंसी की, तो रेलवे का जो वैकेंसी है वो तो आने वाला है, ये तो पक्का है, ठीक है। और कितना आने वाला है ये तो आने के बाद ही पता चलेगा, लेकिन अनुमानित तौर पर हम एक बता दें कि आपको पता होगा कि 2024 में लोकसभा का चुनाव होने वाला है दोस्तों। तो 2024 में जब लोकसभा का चुनाव होने वाला है तो गवर्नमेंट को तो फिक्स है कि उसको वोट चाहिए, वोट कैसे कैसे मिलेगा आप ही सोच सकते हैं। तो जब तक वो वैकेंसियाँ नहीं निकालेगी तब तक उसको उतना वोट मिलने वाला नहीं है, जब तक लिए वो युवा के लिए कुछ करेंगे नहीं। तो रेलवे में दोस्तों करीब वैकेंसी जो है पचपन से पचास से पचपन हज़ार वैकेंसी आपको ड्राइवर का और टेक्नीशियन का ये लोग का आने वाला है। 2022 लास्ट तक आ सकती है, आना चाहिए वैकेंसी, आ जाना चाहिए। फिर क्या है कि आपको जेई का भी वैकेंसी आई, जेई का भी वैकेंसी पंद्रह से बीस हज़ार vacancy rrb je का भी आएगा दोस्तों, और group D का भी वैकेंसी आएगा, ठीक है। group D का भी वैकेंसी लाख से ऊपर आने वाला है दोस्तों। रेलवे में बहुत सारा सीट खाली है, बस उसको भरने की ज़रूरत है। बहुत सारा सीट खाली है, बहुत सारा सीट खाली है, लेकिन सरकार उसको भरना चाहेगी तब ना। तो बिल्कुल दोस्तों वैकेंसी आपका 2022 के लास्ट जो मंथ तक आने की पूरा संभावना है। आप लोग इंतज़ार करिए, अच्छा से पढ़िए लिखिए, ठीक है, तैयारी कीजिए एकदम मस्त हो गए। वैकेंसी ज़रूर आएगी, ज़रूर आएगी, ज़रूर आएगी। बस आप लोगों अपने से मेहनत कीजिए, मेहनत कीजिए। जो जेई का तैयारी कर रहे हो जेई का अच्छे से तैयारी कीजिए, क्योंकि दो एग्ज़ाम होता है जेई में। अब तो हमको लग रहा है group D छोड़ के सब में दो एग्ज़ाम हो गया, सब में एग्ज़ाम दो है ही। आपका पीटी होगा, मेंस होगा, ठीक है, दो एग्ज़ाम होता ही है, ठीक है। तो आप लोग जम के तैयारी कीजिए, ठीक है। वैकेंसी आने वाली है, तैयारी कीजिए अच्छा से, आएगी वैकेंसी। लास्ट जो आ, 2022 का मंथ है, मतलब 2022 ख़त्म होते होने होने तक वैकेंसी आ जानी चाहिए। और हमारे दोस्तों बहुत सारे ने कमेंट किए थे कि रेलवे जेई का जो है प्रिपरेशन किस प्रकार से करें। दोस्तों मैं बता दूं प्रिपरेशन के बारे में, तो देखिए सी बी टी वन का जो तैयारी है, सी बी टी वन जिसमें कि सारा चीज़ पूछा जाता है, जनरल चीज़, जनरल मैथ, रीजनिंग, जी के, जी ए, सब चीज़ पूछा जाता है दोस्तों। तो उसमें क्या कीजिए कि उसमें क्या है कि आप एक पढ़ लेते हैं तो सारा का तैयारी हो जाता है। सी बी टी वन का सबका तैयारी हो जाएगा। group D में भी वही पूछा जाता है, जेई में भी वही पूछा जाता है, एल ए पी में भी वही पूछा जाता है, एल पी में वही पूछा जाता है आपको टेक्नीशियन, मतलब जितना भी C B T one exam होता है जनरल, सब में सेम क्वेश्चन पूछा जाता है। तो अगर जे आप एक का तैयारी कर लेते हैं, सबका तैयारी हो जाएगा सी बी टी वन का। फिर बात करें पेपर टू की, पेपर टू में टेक्निकल एबिलिटी का क्वेश्चन पूछा जाता है, टेक्निकल टेक्निकल railway JE के लिए स्पेशल टेक्निकल क्वेश्चन पूछा जाता है। तो बात करें टेक्निकल की दोस्तों, तो टेक्निकल आपको जहाँ से भी अच्छा लगता है, आपको जहाँ से भी अच्छा लगता है उनका कोर्स खरीदें ऑनलाइन। अगर आप ऑफलाइन पढ़ेंगे तो और ज़्यादा बेहतर होगा, ऑफलाइन जाके कोई टीचर से अच्छे से पढ़ ले, पाँच महीना छः महीना साल भर आप अच्छा से जाके उसे, मतलब पाँच महीना छः महीना तो काफ़ी है, छः महीना जो लड़के पढ़े हैं बेस मजबूत है उनके लिए छः महीना काफ़ी है। तो उनके पास जाएँ, वो टीचर के पास आप, आप छः महीना एकदम जम के मेहनत कीजिए, ऐसा नहीं है कि आपसे एग्ज़ाम नहीं निकलेगा। और जो ज़्यादा थोड़ा डिसिप्लिन लड़के हैं, डिसिप्लिन जो कि ऑनलाइन पढ़ सकते हैं, कोर्स खरीद के वो ऑनलाइन भी पढ़ सकते हैं, लेकिन ऑनलाइन ऑनलाइन की थोड़ा सा क्या होता है डिसएडवांटेज होती है, वहाँ पे थोड़ा माइंड भटकता है, नहीं पढ़ पाते हैं सही से, कभी ये कर लिए वो कर लिए। पढ़ना सभी लोग चाहते हैं लेकिन पढ़ नहीं पाते हैं। सबके मन में होता है कि पढ़ो और हम भी जेई बने, लेकिन लोग पढ़ नहीं पाते हैं जब तक उनको प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिल पाता है। तो मेरा कहना यह ये है कि अगर जो आपको कहीं ऑफलाइन क्लास मिले तो आप उसको ज्वाइन कीजिए कोई अच्छे टीचर से, और छः महीना जमकर तैयारी कीजिए। ऐसा नहीं है कि आपका एग्जाम नहीं निकलेगा, ज़रूर से ज़रूर आपका सी बी टी टू भी निकलेगा, ठीक है। तो मैं ऑफलाइन क्लास को ज़्यादा प्रेफर करता हूँ। मतलब अगर जब आप ऑफलाइन पढ़ लिए तो फिर अच्छा से उसको सेट बनाइए, सेट तो डेली बनाइए, डेली बनाइए और देखिए कि आपका कमजोरी कहाँ पे है, कौन सा टॉपिक पे है, उसको एनालाइज कीजिए, उसके उसके पीछे खूब मेहनत कीजिए, जानिए कि ये क्वेश्चन मेरे को क्यों नहीं आ रहा है। सी बी टी टू गारंटी निकलेगा, ठीक है। मैं तो सी बी टी टू दिया नहीं हूँ कभी, क्योंकि मैं जी डी सी से सेलेक्ट हुआ हूँ, लेकिन जी डी सी में भी दोस्तों क्वेश्चन अच्छा खासा पूछा जाता है, आ, मतलब उतना तो नहीं होता है लेकिन फिर भी होता है, ठीक है, फिर भी होता है, उतना भी क्वेश्चन का लेवल नहीं होता है, लेकिन कट ऑफ ज़्यादा जाती है जी डी सी में भी। इसलिए क्या है कि आपको अगर जो group D में भी आते हैं, group D से भी जे ई बनते हैं तो आपको टेक्निकल पढ़ना ही पड़ेगा। इसलिए आप अगर जो पहले से पढ़ के रहेंगे तो वो बाद में भी आपको काम देगा। इसलिए अगर जो अभी भी आपके पास अगर जो टाइम है तो पाँच महीना छः महीना कोई अच्छे टीचर के पास जाके उनसे आप तैयारी कर लीजिए, नोट्स बना लीजिए प्रॉपर और उसको रिवीजन करते रहिए। बाकी तो मार्केट में बहुत सारा बुक है पढ़ने के लिए, मैं बुक प्रेफर करूँगा जो आर एस खुर्मी का बुक आता है, एस चंद पब्लिकेशन का, ऑब्जेक्टिव फाइव थाउजेंड प्लस, उसको आप प्रेफर कीजिए। कोई भी ब्रांच के हो, मैकेनिकल का भी आता है, इलेक्ट्रिकल का भी आता है, सिविल का भी आता है वो book. R S Khurmi objective और सब्जेक्टिव दोनों होता है, उसमें फाइव थाउजेंड प्लस उसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होते हैं, उनको लगाइए, ठीक है। और कोई अच्छे टीचर से पढ़ लीजिए, इतना में आपका सी बी टू आराम से क्लियर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है दोस्तों। आ, इस वीडियो में इतना ही बातें करते हैं। अगर जी इतना बताने के बाद भी अगर जी कोई डाउट रहा होगा तो आप वीडियो में कमेंट कर सकते हैं, ठीक है, सवाल पूछ सकते हैं। और आपको किस टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए कमेंट करके ज़रूर हमें बताइए, उसी से हमें पता चलता है कि हमें किस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाना है, ठीक है दोस्तों। तो चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर जे जाने से पहले आप हमारे वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो कृपया करके लाइक कर दीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा दोस्तों, ठीक है, बाय, जय हिंद।